हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने channel shine the world with RG में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ क्लास टेंथ के biology सेक्शन के बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक रक्तदाब, ब्लड प्रेशर। ये जो ब्लड प्रेशर है ये आपके एग्ज़ाम में बहुत ही बार पूछा जा चुका है। ये कभी टू या थ्री मार्क्स में आता है या फिर कभी लॉन्ग में आ जाता है, तो आप इसे बहुत ही ध्यान से देखिएगा। तो चलिए हम हमारा रक्तदाब क्या होता है ये देख लेते हैं। तो जो हमारा ब्लड प्रेशर होता है वो होता है रुधिर वाहिकाओं की भित्ति के विरुद्ध जो दाब लगता है उसे रक्तदाब कहते हैं। मतलब कि जो हमारा ब्लड प्रेशर होता है वो रुधिर वाहिकाओं की भित्ति के विरुद्ध जो दाब लगता है उसे रक्तदाब कहते हैं। ये आप जब आपका वन मार्क्स में ऐसे क्वेश्चन पूछा जाए कि रक्तदाब किसे कहते हैं या फिर टू मार्क्स में पूछा जाए तो आप सिर्फ इतना लिख सकते हैं, तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। अगर जो ये लॉन्ग में आया है तो आप पूरा लिखिएगा। तो चलिए हम आगे देख लेते हैं। यह दाब शिराओं की अपेक्षा धमनियों में बहुत अधिक होता है। मतलब कि जो ब्लड प्रेशर होता है या धमनियों में ज़्यादा होता है शिराओं की अपेक्षा। तो चलिए आगे देखते हैं। धमनी के अंदर रुधिर का दाब निलय प्रकुंचन के दौरान प्रकुंचन दाब सिस्टोलिक प्रेशर तथा निलय अनुशिथिलन के दौरान धमनी के अंदर का दाब अनुशिथिलन दाब डायस्टोलिक प्रेशर कहलाता है। मतलब कि एक होता है प्रकुंचन दाब, एक होता है अनुशिथिलन दाब। तो ये दोनों अलग-अलग होते हैं और आपको इसे ध्यान में रखना होगा। चलिए आगे देख लेते हैं कि क्या होता है। सामान्यतः प्रकुंचन दाब लगभग 120 एम एम एच जी तथा अनुशिथिलन दाब लगभग 80 एम एम एच जी होता है। ये जो चीज़ है ये आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान में रखने की ज़रूरत है, क्योंकि अक्सर आपका ये पूछ लिया जाता है कि आपका प्रकुंचन दाब कितना होता है, सामान्यतः मतलब कि जो जर्नल आपका प्रकुंचन दाब कितना होता है और आपका अनुशिथिलन दाब कितना होता है। तो आप एक बार इसे फिर से देख लेते हैं। जो प्रकुंचन दाब होता है वह one twenty M M H G होता है, जो अनुशिथिलन दाब होता है वो eighty M M H G होता है। तो आप इसे बहुत ध्यान से देख लीजिएगा। अगर जो आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए। फिर हम आगे का देखते हैं। चलिए देख लेते हैं। रक्तदाब को स्फिग्मोमैनोमीटर नामक यंत्र से नापा जाता है। ये क्वेश्चन भी बहुत बार आ चुका है कि ऐसे भी आ जाता है कि बीपी को या फिर ब्लड प्रेशर को किस यंत्र के द्वारा मापा जाता है या फिर स्फिग्मोमैनोमीटर के द्वारा किस चीज़ को नापा जाता है। तो इसमें रक्तदाब को नापा जाता है। तो आप इसे बहुत ध्यान से याद रखिएगा, स्फिग्मोमैनोमीटर कहा जाता है। उसके बाद आ जाते हैं हम नीचे। उच्च रक्तदाब को अति तनाव कहते हैं। इसका कारण धमनियों का सिकुड़ना है। इससे रक्त प्रवाह में प्रतिरोध बढ़ जाता है, इससे धमनी फट सकती है और आंतरिक रक्त स्रावण हो सकता है। मतलब कि इसमें ये समझाया जा रहा है कि जो हमारा ब्लड प्रेशर होता है, अगर जो ये बहुत अधिक बढ़ जाता है तो इससे धमनियाँ भी फट सकती हैं और रक्त स्राव भी हो सकता है। इसलिए हमें ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी चाहिए ताकि हमारा बीपी हाई ना हो और हमें कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो अगर जो आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ से लाइक कर दीजिए और थैंक यू.